Divyakakran repechage round 2 में इन्होंने 4-0 से जीत हासिल की। क्वार्टर फाइनल ये हार गई थी ब्लेसिंग से। अब चूंकि ब्लेसिंग पहुंच गई है फाइनल में, तो रेपेचाज के जरिए Divyakakran पहुंची हैं मेडल बाउट में। लगातार समर्थन बना हुआ और पहला मूव लगाया है कॉकरली मैली ने। दिव्या इनफैक्ट उस मूव में डोमिनेंट हो गई हैं और 2 पॉइंट उनको मिल चुके हैं। मूव की शुरुआत की थी टोंगा ने, लेकिन दिव्या ने अपनी प्रतिपक्षी को उन्हीं के मूव में उलझा लिया है। टाइगर लिली चली थी दिव्या को पटकनी देने, जबकि दिव्या ने उनको चित कर दिया है पिनफॉल से। आधे मिनट के अंदर अंदर उन्होंने ये ब्रॉन्ज मेडल जीत लिया है। पूरी तरह से एक तरफा बाउट। और Divyakakran जो कि 2018 गोल्ड कोस्ट कॉमनवेल्थ गेम्स की ब्रॉन्ज मेडलिस्ट हैं, यहां भी ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम किया। मूव लगाया था लिली ने, लेकिन यहां दिव्या ने उनको उलझाया, 2 पॉइंट लिए। और देखिए उन दिव्या की पीठ टाइगर लिली के ऊपर है और यहीं से अपनी पीठ के बल से उन्होंने टाइगर लिली के दोनों कंधे मैट पे लगाए। रेफरी देख रही हैं, जैसे ही दोनों कंधे लगे, दूसरी नहीं तीसरी अटेम्प्ट में जैसे ही कंधे जमीन पे लगे उसी वक्त मैट को थपथपाया और Divyakakran को पिनफॉल से, चित पटकी से इस बाउट का विजेता घोषित कर दिया है। शॉर्ट एंड स्वीट बाउट, आधे मिनट में भारत ने मेडल जीत लिया है।